मैंने ये 5 दिन का प्रवास HARYANA के अंदर समीक्षा बैठक के लिए रखा है। आज रोहतक और भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा के सभी कैंडिडेट और प्रदेश स्तर के सारे पदाधिकारियों को बुलाया है इसमें समीक्षा करने के लिए कि क्या चुनाव के अंदर लोगों ने कहा, कैंडिडेट्स का अनुभव क्या रहा, इतनी वोट कम क्यों मिली, इंडिया गठबंधन का इस गठबंधन ना होने से क्या नुकसान हुआ, उसके कारण क्या थे, भविष्य के अंदर आम आदमी पार्टी ने आज तय किया कि हम हर किस्म के चुनाव लड़ेंगे, पंचायत राज के सभी चुनाव लड़ेंगे, ब्लॉक समिति के लड़ेंगे, जिला परिषद के लड़ेंगे, नगर परिषद के लड़ेंगे, नगर निगम के लड़ेंगे, नगर पालिका के लड़ेंगे और मजबूती से संगठन को और मजबूत करेंगे। आज एक बात स्पष्ट तौर पर निकल के आई है कि HARYANA में बीजेपी को सत्ता से बाहर करने का काम कांग्रेस नहीं कर सकती, अब आम आदमी पार्टी ही करेगी। अब HARYANA का लाल ARVIND KEJRIWAL ही HARYANA के हालत को बदलेगा।
क्या मानते हैं कि जो गठबंधन नहीं हुआ उसके अनुरूप ये परिणाम निकला?
देखिए, गठबंधन होता तो गठबंधन की सरकार को कोई रोक नहीं सकता था। अति अहंकार, अति उत्साह चुनाव में ठीक नहीं होता।
ये कांग्रेस के लिए सर?
ये जो भी व्यक्ति हो इसमें, ये उन व्यक्तियों के लिए भी और पार्टी के लिए भी है।
क्या कांग्रेस के लिए कुमारी सैलजा से नाराजगी भारी पड़ी?
देखिए, मैं तो एक बात स्पष्ट तौर पे कह सकता हूँ, इंडिया गठबंधन हुआ, हमने बीजेपी को बैसाखियों पे ला दिया, वो राष्ट्रीय स्तर का चुनाव था। HARYANA के चुनाव में अगर इंडिया गठबंधन लड़ता तो बीजेपी की ज़्यादा से ज़्यादा 30 सीटें आती, 60 प्लस सीटें इंडिया गठबंधन की आती। ये गारंटी का विषय है और पूरा देश इस बात को मानता है।
तीसरी बार भाजपा की सरकार बना रही है, कोई उम्मीद है सरकार में काम के लिए?
भाजपा ने बड़े बड़े वायदे किए थे, 500 रुपये में गैस सिलेंडर देने का, महिलाओं को बजट देने का, 5 लाख गरीब व्यक्तियों को मकान देने का, मैं चाहता हूं कि वो अपने वायदे पूरे करे, HARYANA में भयमुक्त, भ्रष्टाचार मुक्त सरकार बनाए और कानून का राज चलाए।
अब केजरीवाल जी HARYANA के दौरे करेंगे क्योंकि चुनाव में वो परिणाम नहीं मिल पाए।
HARYANA के लाल हैं, अगर उनको 3 महीने पहले ये बीजेपी छोड़ देती तो आज रिजल्ट कुछ और होता। निरपराध उनको जेल के अंदर बंद करके रखा, ये बहुत ही दिक्कत का विषय है।